केटीम ने भारत में आखिरकार 790 ड्यूक लॉंच कर दी है जिसकी कीमत 8,63,000 रुपे रखी गई है ये पहला मौका है जब केटीम ने भारत में पी दमदार स्पोर्ट बाइक लॉंच की है नहीं KTM 790 ड्यूक में 799cc का पारलल ट्विन एंजन लगाया गया है जो 103bhp पार और 87Nm पीक टॉक जनरेट करता है अच्छी की बात करें तो बाइक कॉर्नरिंग ABS, ट्राक्शन कंट्रोल और वीली कंट्रोल के साथ आती है इसके अलावा बाइक में रेन, स्ट्रीट, स्पोर्ट और ट्रैक नामक चार मोट्स दिये गए है राइडर तक सभी जरूरी जानकारी पहुँचाने के लिए TFT स्क्रीन वाला इंस्ट्रूमेंट कॉन्सोल भी दिया गया है 790 ड्यूक को बजाज की चाखन प्रांट में असंबल किया जाएगा और कमपनी ने इसके लिए बुकिंग्स पहले से ही शुरू कर दी है मारुती सुजुकी 30 सितंबर 2019 को भारत में नई एस्प्रेसो हैच पैक लाँच करने वाली है जिसका स्केच कमपनी ने हाली में जारी किया है जहां तक हमें दिखा है उसमें ये कार बोल्ट स्चांस और दमदार लुक में आएगी मारुती सुजुकी ने इसे मिनी SUV का नाम दिया है और कार को देखने पर बिल्कुल ऐसा ही महसूस होता है लॉंच के बाद मारुती एस्प्रेसो का मुकाबला रेनो क्विड और हुंडे सैंट्रो जैसी कारों से भी होगा माना जा रहा है कि एस्प्रेसो औल्टो केटन वाली वान लीटर एंजिन के साथ आएगी जो 67 BHP पार और 90 Nm पीक टॉक जनरेट करता है ग्राँकों के बजट के हिसाब से मारुती सुजुकी नई एस्प्रेसो को कई ट्रिम्स में पेश करेगी टाटा मोटर्स ने त्यहारों के सीजन में बिकरी को बढ़ाने के लिए अपनी सभी कारों के लिए प्रो एडिशन एक्सेसरी पैकेज लाँच किया है टाटा ने प्रो एडिशन पैकेज हैरियर, हेक्सा, नेक्सॉन, टिगोर और टियागो में उपलब्ध कराया है जिसमें कार को दिखने में आकरशक बनाने के साथ कुछ नए फीजर्स भी दिये जाएंगे असल में प्रो एडिशन कार को दी जाने वाली एक्सेसरी की रेंज है जो देश भर की टाटा डियलर्शिप पर उपलब्ध है टियागो और टिगोर के लिए इस पैकेज की कीमत 29,999 रुपे से शुरू होती है और टाटा हैरियर के लिए ये पैकेज की कीमत 1,10,000 रुपे है प्रो एडिशन पैकेज में कार को पॉप अप सन रूफ, आम रेस्ट, वेहिकल ट्राकिंग सिस्टम, संशेड्स और मूड लाइटिंग जैसे कई और फीचर्स दिये जा रहे है